तो हमने चर्चा की थी वेला संगम आवास पर जहां नदियों और समूंदरों का जल आपस में मिलता है उस आवास को अपने क्या नाम दिया था वेला संगम आवास के नाम से जाना था ठीक है इसके कोन-कोन से लक्षन होते है तो लिखे इसमें नदियों तथा समुद्रों का जल मिलने के कारण वेला संगम स्तलों पारे अटे दिक लिएला संगम स्तलों पारे अते दिक वनस्पतियां तथा जन्तु जात पाए जाते हैं आप देखे एसा चेतर जहां पर जाक्यों की विवित दता होती है उसे क्या नम देते हैं वे जातु जात पाए इक कुटोन केते हैं ना तो लिखे अगले हैं से वेला संगम आवास के परमुख लक्षण नीम नहीं पहला लिखे इस स्थल पारे जातिये विविदता अधिक पाई जाती है इस स्थल पारे जातिये विविदता अधिक पाई जाती है अर्थात जातिये विविदता अधिक पाई जाती है अर्थात यहां इको टोन का निर्मान होता है अगला नोकुलन की जब नदी समुन्दर में मिलती है जब नदी समुन्दर में मिलती है तो नदी मुख पर नदी मुख पर उसके द्वारा इकठे होकर जमने लगते हैं जो डेल्टा का रूप दारण कर लेते हैं डेल्टा का रूप दारण कर लेते है जहां नदी चोड़ी ओकर कई बागों में बंट जाती है अगला लक्षण लिखेए वेला संगामें स्थाल पारे कि गईला संगामस तल पारे जुआर किसमें जल ज्यादा होगा या कम होगा बताऊं ज्यार किसमें जल अधीग होगा या कम प्रासंगम आवास में जवार की इसमें जल अधिक होता है जब की बाटा आने के दोरान जल में कमी आ जाती है बाटा आने के दोरान जल में कमी आ जाती है अर्थात जल परिवर्तित रहता है अगला लक्सन लिखी जल स्तय बार बार बदलती रहती है क्योंकि बरसाद की दिनों में नदिया उफान पर होती है तो ज़्यादा जल जाएगा तो जल स्तय उपर उट जाएगी और जब बरसात का सीजन नहीं होता तो जल नदियों की दवरा कम लाया जाता है तो जल की इस्ताय नीची हो जाती है जल अस्ताय बार बार बदलती रहती है अगला लिखी लवनता में भी परिवर्तन आता है लवनता में भी परिवर्तन आता है वर्षा रितु में लवनता कम हो जाती है वर्षारितु में लवनता कम हो जाती है क्योंकि नदियों के जल्गाता है ज्यादा और नदियों के जल स्वश्च जोता है लवनता कम हो जाती, अगया लिखी वेला संगम अवास्तल में जलदाराएं पाई जाती है जलदाराएं पाई जाती है जलदाराएं पाई जाती है जलदाराएं पाई जाती है जहां नदियों का जल नदियों का जल उपरी इस तया पर होता है उपरी सतय पर होता है, जब की समुंदर का जल निचली सतय पर होता है. जल की स्थाय जो तीन उपर नदी का जल होता है और समुंदर का जल होता है ताप करम में लगातार परिवर्थन आता है जल की उपरी स्थाय अधीक ताप करम वाली होती है अधीक ताप करम वाली होती है जबकि नीचे की स्थाय अधीक ताप करम वाली होती है जबकि दोनों नदी और समुंदर का जल मिलता है इसकान खाद्य स्थल बन जाती है यहां परचूर मात्रा में यहां पोसक्त पदार थे पाए जाती है तो लिखे वेला संगम स्थलों पारे खाद्य पींजरों का निर्मान हो जाता है अधीक पर खाद्य पींजरों का निर्मान हो जाता है मनिश ऐपून पर खाद्य पींजरों का निर्मान हो जाता है अगले विशेश्टा लिखे परकास की बेदन चमता परिवर्ती तो थी परिवर्ती तो थी जैसे वर्षा रितु में वर्चा रीतु मोहां को सब्सक्राइब जーक। तेखें दाली वेला संगम के जीव स्विराइन फरना वेला संगम के जीव स्पेड बढ़ाए थोड़ी वेला संगम के जीव में पांस परकार के जीव मुख्यारूप से पाये जाते हैं पांच परकार के जीव मुख्य रूप से पाये जाते हैं ओलिगो एलाइन ओलिगो हैलाइन वेला संगम के वास्त्वीक जीव वेला संगम के वास्त्वीक जीव यूरी हेलाइन, स्टिनो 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 हेलाइन परवासी जीव देखिए यह भी परकार हो गया ना एक उलिगो यूरी और श्टिनो मतलब यह कितनी प्रहास में लवणता का पेमाना सहन कर सकते हैं उस अदार पर इनके गरूप बना दिए यूरी लाइन में कौन से आएंगे इनका पर्चलन सल गया कि इनका एक समुए या गरूप हो गया इसके अंदर यही इस सदसे आते हैं ठीक है कि अब देखिए ओलिगो एलाइन कौन से हो जाएंगे जो नदियु के साथ बैक राएंगे शाप पानी के इंदर लवनता कम होती है न तो इसे सदस्य क्या कलाएंगे ओलिगो एलाइन तो लिखी अगला इंसे ओलिगो एलाइन ओलिगो एलाइन स्वच्च जलिये नदी के जीव होते है जो अधिक लवणिये सांदरता सेहन नहीं कर सकते हैं जो अधिक लवणिये सांदरता सेहन नहीं कर सकते हैं लेकि वास्तविक जीव लवणिये सांदरता के परती अनुकुलित होते हैं कि लवणिये सांदरता के परती अनुकुलित होते हैं कि अनुकुलित होते हैं कि लिखे यूरी एलाइन किसमें प्रेजेंट होगी जो अधिक प्रास का सेहन करें और अधिक प्रास कहां होते हैं तो ये समुंदर से वेला संगम की तरफ आते हैं ज़ान देना ओलिको आते हैं नदी से समुंदर की तरफ जबकि यूरी किस तरफ आएंगे समुंदर से वेला संगम की तरफ जिन में अधिक लवण सेहन करने की चमता होती है, अधिक लवणिये सांदर्ता सेहन करने की चमता होती है। अधिक लवणिये सांदर्ता सेहन करने की चमता होती है। स्टिनोहलाइन, जीव, वेला संगम मुख के आसपास, वेला संगम मुख के आसपास, खुले समुद्री किनारों पर रते हैं। खुले समुद्री किनारों के आसपास रहते हैं। वेला संगम मुख के आसपास, खुले समुद्री किनारों पर रते हैं। फिले लिखे परवासी जीव, थोड़ा समय ही वेला संगम मुख चैतर में व्यतित करते हैं। व्यतित करते हैं। हट है कि मैंnant में भुणतीत करते हैं हाट के असलिके के मैल दिटेहां मैं वेला शंगम आवास में निम पाई जाते है निम्नाजीव पाई जाते हैs मिन जुपाई जाते हैं अफेडळ कम राइ तोमा नेवीज पूर давно राइसोस्टोमा नेवी क्यूला नैजि लेडिया विजिलेडिया विजिलेडिया वृटिसेला यूग लेना यूज वो막क्स आजिलेरियन वोक्स ओ कर दिया। वर्टिुशेला और सिरोसिय यूजूएम सिरोसिय यूढ तर से लियूउ tahun शिरोशियम नुक्तिल्यूका नुक्तिल्यूका लेकि शी एनिमन शी एनिमन नेरीज एरो निकोला नेरीज एरे निकोला एरे निकोला साइक्लोप्स हर्मिट क्रीब साइक्लोप्स हर्मिट क्रेव जिंगे मगरमच आदि लास्ट आदि डालिये वेला संदम आवास के अनुकुला वेला संदम आवास के अनुकुला अडेप्शन ओफ इस्टेरियस एविटेट वेला संदम आवास के अनुकुला विला संगम आवास के हैं नुकुल लिखि मिस्रीत आवास के कारण मिस्रीत आवास के कारण मिस्रित आवास के कारण इन जिवों में अधिक अनुकुलन पाये जाते हैं देखिन नदियों का और समंदर का दोनों का आवास मिलता है ना यहां तो दोनों की विशेस्ता है होगी अधिक अनुकुलन पाये जाते हैं जैसे जैसे पहला नहीं लिखिए प्रासन नीमन उसमों रिगलेशन उसमों रिगलेशन तेकि ये सदस्य है ये सदस्य है सामान्यत है यूरी है लाइन होते ही यूरी है लाइन होते हैं प्रासन नीमन ने तू कुछ केकड़ों में कुछ केकड़ों में उसर्जी अंग कुछ केकड़ों में उसर्जी अंग ग्रीन ग्लैंड की किरिया बढ़ जाती है या जीवों के गिल्स में क्लोराइड सेल्स जीवों के गिल्स में क्लोराइड सेल्स विक्सित हो जाती है जो लवनों को अवसोशित करती है लवनों को अवसोशित करती है तो उसमें रुगलेशन की प्रियाप छमता इंके इंदा पाई जाती है घरना प्रिया तेज जल्दारा की दोराण अवसोशित करती है यह जल्दू कि चढ में दसकर स्वयम की शुरुख्शय करते है डीजिम की स्रुक्सिया करते हैं इस अ gun除श्या करते हैं है लेखके केट कि फिस अगला अन पृण गेट कि फिस सम जल डारा हमसे उसरुक्सिया है जूब केट कि समूब ऑब गर को गर अंडों को बच्चे निकलने तक मुख में रखती हैं अन्डों को बच्चे निकलने तक मुख में रखती हैं टोफर लारवा बेला संगम आवास के अनुकुलित होता है बेला संगम आवास के अनुकुलित होता है की यहां गाद ज्यादा होती है कित्चर ज्यादा उत्य चणंफास अपरद भक्चजग हो तें लोग चड़े कि अप्रद बख्चक होते हैं और टैंफरेचर के अंदर इन में परिवर्तन बहुत जाद होता है तो यह जांतु क्या हो जाएंगे यूरी थर्मल हो जाएंगे अधिक ताप प्रास सेहन करने की चमिता होती है तो अगला नुकलन लिखे इन में अधिक ताप प्रास सेहन करने कि खमता होती है कि अब अब लोग में अब लोग में अब लोग में अब और अब शिजन की उपस्तिती में रहने की खमता रखते हैं और शिजन की कमी में रहने की खमता रखते हैं अब लिए चाहीं कि अब लेखिए ओपल खमस अगला नुद्धल लेकि ऑपल खमस मचलियां और खमस मचलियां ओपल खमस मसलिया अत्रेक्त सवसनांग रखती है अत्रेक्त सवसनांग रखती है ताकि किच्ण में सवसन की किरिया पूर्ण करसके किच्ण में सवसन की किरिया पूर्ण करसके अत्रेक्त सवसनांग रखती है ताकि किच्ण में सवसन की किरिया पूर्ण करसके तो ये आपकी युनिट थर्ड कम्पलिट हो गई कल आपन सुरू करेंगे इनिट पॉर्ट के जिसमें अपने पढ़ेंगे स्थलिया पारिस्तितिकी आज के लिए इतना ही आप सभी का जुड़े रहने के लिए दने माज़ें